बहुत बड़ी सफलता है ये इस देश के सुरक्षा बलों के लिए, छत्तीसगढ़ के पुलिस बल के लिए, और नक्सलवाद पर यह बहुत बड़ा प्रहार है। नारायणपुर दंतेवाड़ा मुठभेड़ में अब तक की सबसे बड़ी अपडेट आपको बता दें, सभी जवान नक्सलियों के शव को लेकर वहां पहुंच गए हैं। बड़ी अपडेट क्या है कि अब से थोड़ी देर में, थोड़ी ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है, ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है। इस पूरे ऑपरेशन से जुड़े तमाम पहलुओं को सुरक्षा बल साझा करने वाले हैं। तो अब से थोड़ी ही देर में ज्वाइंट ऑपरेशन होना है। नक्सलियों के शव लेकर दंतेवाड़ा पहुंच चुके हैं सभी जवान। ये सबसे बड़ी अपडेट हम आपको बता रहे हैं। लगातार Vistaar News नक्सलवाद के खिलाफ ये सबसे बड़े ऑपरेशन की तस्वीर आप तक साझा करता रहा है। हर एक अपडेट हम आपको बताते रहे। इस ऑपरेशन से जुड़ी ताजा और सबसे बड़ी अपडेट यही है कि अब से थोड़ी देर में एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में विस्तार से सभी को बताया जाएगा किस तरीके से इस Naxal Operation को अंजाम दिया गया है। सघन प्लानिंग हुई है, बहुत लंबा सफर तय किया है सुरक्षा बलों ने। ऊंची ऊंची पहाड़ियों और चोटियों को पार करते हुए अबूझमाड़ के घने जंगल में इस ऑपरेशन को अंजाम दिया गया है। आप समझिए ये साहस और दम में कितना होगा कि हजारों की संख्या में सुरक्षा बलों ने तीन से चार दिन लंबा जो है ये प्लानिंग चली है और उसके बाद हजारों की संख्या में सुरक्षा बलों ने इस ऑपरेशन को अंजाम दिया है। इकतीस बॉडी अब तक बरामद हो चुकी है, इकतीस नक्सलियों के शव बरामद हो चुके हैं। अब से थोड़ी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है और इस मामले से जुड़ी तमाम अपडेट Vistaar News आप तक लगातार पहुंचा रहा है। हमारे सहयोगी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं लगातार, हम सभी के माध्यम से, सीधे रिपोर्टर्स के माध्यम से आप तक हर एक तस्वीर पहुंचा रहे हैं। ये बड़ी अपडेट है, सभी नक्सलियों के शव को दंतेवाड़ा ले आया गया है, जवान सुरक्षित हैं और अब से थोड़ी ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है। तमाम अपडेट्स साझा करने वाले सुरक्षा बल। ये इस साल का सबसे बड़ा Naxal Operation है, आप याद कर लीजिए। कांकेर में भी अप्रैल के महीने में उनतीस नक्सलियों को मार गिराया गया था और फिर से छत्तीसगढ़ में पिछले नौ महीनों की बात करें तो लगातार नक्सलवाद पर नकेल कसने की दिशा में सुरक्षा बल और राजनीतिक इच्छा शक्ति भी दिखाई दे रही है कि लगातार नक्सलियों पर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं। ऑप्शंस खुले हैं, आत्मसमर्पण भी कर रहे हैं नक्सली, लेकिन जो नक्सली आत्मसमर्पण करने की दिशा में आगे नहीं बढ़ रहे हैं उनके लिए गोली ही जवाब है, मौत और ये जो शव आप देख रहे हैं यही जवाब है। सीधे सीधे अपने सहयोगियों के पास चलेंगे। हमारे सहयोगी हर जगह से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हमारे सहयोगी देख लीजिए, अमृत अमृत जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं राजधानी दिल्ली से, गृह मंत्रालय के बाहर है। नितेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं दंतेवाड़ा से, नितेश हमारे साथ जुड़े हैं और राजधानी रायपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मृगेंद्र जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले नितेश के पास चलते हैं। नितेश, क्या कुछ ताजा अपडेट है? प्रेस कॉन्फ्रेंस कितने देर में शुरू होने वाली है?
बिल्कुल, बस थोड़ी ही देर में भारत सूरज प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने वाली है।
हम्म
ये सज गया है पूरा जो जो प्रशासनिक महकमा इधर बैठना है, उनकी जगहों पर तमाम प्लेट्स लगी हुई हैं, ये सब बैठेंगे। आईजी बस्तर, आईपीएस सुंदरराज पी की बात कर लीजिए, चाहे कमल लोचन कश्यप की बात कर लीजिए जो डीआईजी हैं, इसके साथ ही राकेश कुमार की बात कर लीजिए, डीआईजी सीआरपीएफ दंतेवाड़ा हैं, विजय पांडे हैं, एसटीएफ बाघीरा, और इसके साथ ही तमाम एएसपी जो सभी लोग हैं यहाँ पहुँचने वाले हैं। शवों के जो चेहरे भी हैं वो भी, उसके भी फुटेज Vistaar News जो है आपको भेज रहा है। इसके साथ ही हथियारों का जखीरा उसको पूरी तरीके से सजाया जा रहा है, जो ए के फोर्टी सेवन हो, तमाम जो जखीरा हो उसको तैयार किया जा रहा है, वो भी Vistaar News दिखाएगा। बस्तर आईजी से हमारी बात करने की कोशिश रहेगी, डीआईजी से बात करने की कोशिश रहेगी, आईपीएस से हमने बात की, प्रभात जी से बड़ी सफलता इसे बताया है। जखीरा बड़ा, संख्या बड़ी, सब कुछ जो है वो बड़ा है।
हम्म
अपने आप में ये बड़ा संदेश भी देता है कि जो मार्च 2026 का टारगेट गृह मंत्री अमित शाह ने दिया है, जिस भावना के साथ मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय काम कर रहे हैं, डिप्टी सीएम और गृह मंत्री विजय शर्मा जिस सोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं, उसी सोच के साथ जो है प्रदेश में बढ़ा जाएगा।
हम्म
जो वादा किया है, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकसभा चुनाव के वक्त आए थे तब भी उन्होंने नक्सलवाद को नासूर बताकर अंतिम दौर की लड़ाई की बात कही थी, और वो लड़ाई अब जो है बढ़ रही है।
हम्म
उसका परिणाम भी देखा जा रहा है कि 190 से ज़्यादा जो नक्सली हैं उनको ढेर कर दिया गया है। दिसंबर से लेकर अब तक जैसे ही नवीन सरकार ने जो है शासन संभाला है, और यही सब कुछ चल रहा है। पूरे सभी लोग आ रहे हैं, चारों तरफ देख रहे हैं।
हम्म
नक्सलियों के जो शव हैं उनके चेहरों को खोल के रखा गया है, किसी के हेड शॉट लगा हुआ है, किसी के नेक शॉट लगा हुआ दिखाई दे रहा है।
हम्म
संदेश भी देने की कोशिश की जा रही है कि अगर गलत राह में जाओगे तो अंजाम उसका ये होने वाला है। बंदूक की राह छोड़कर वार्ता की राह पे आइए, बंदूक छोड़कर कलम पकड़िए। विजय उद्घोष हो रहे हैं, भारत माता जय की नारे लग रहे हैं।
ठीक है, ठीक है,
यही सब कुछ यहाँ पुलिस लाइन में दिखाई दे रहा है। मां दंतेश्वरी के दरबार दंतेवाड़ा में दिखाई दे रहा है, शक्ति की स्थली दंतेवाड़ा में दिखाई दे रहा है।
ठीक है, ठीक है। एक बार, एक बार अनमोल के पास चलते हैं, हमारे साथ अनमोल भी जुड़े हुए हैं। अबूझमाड़ के जंगल से, अबूझमाड़ के जंगलों के बीच से अनमोल हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अनमोल, अबूझमाड़ में जहां पर ये आ, नक्सली मुठभेड़ हुई है, वहां पर आम ग्रामीण जो माहौल है, उस माहौल में क्या कुछ तब्दीली समझ पा रहे हैं आप, देख पा रहे हैं आप?
देखिए भारत, चूंकि ये दो दिन से जो है ये मुठभेड़ चल रहा था, क्योंकि याद है आपको कि चार तारीख से ही ये मुठभेड़ जारी था। चार तारीख को ही जो है देर शाम तक ये मुठभेड़ चला। तो जब अब भारी पुलिस बल की तैनाती की गई जिस तरीके से, तो आम जो वहाँ के स्थानीय है वो भी थोड़े से सहम गए कि अचानक एकाएक करके इतने भारी पुलिस बल की तैनाती क्यों हो गई, क्योंकि आपको याद है मैंने तस्वीरें भी दिखाई कि किस तरीके से जो है एसटीएफ के जवान हो गए या डीआरजी के जवान हो गए, जो अंदर जवान गए थे ऑपरेशन में उनको वापस लाने के लिए अतिरिक्त पुलिस जवान की तैनाती की गई थी, जो कि लगभग जिला मुख्यालय से तीस से पैंतीस किलोमीटर का सफर तय कर अबूझमाड़ के जंगल में पहुंचे।
हम्म
ये अबूझमाड़ का जंगल वही जंगल है जो नक्सलियों का ट्रेनिंग कैंप हुआ करता है।
हम्म
यहाँ नक्सली, बड़े-बड़े नक्सली जो है यहाँ से पैदा होते हैं, बड़े-बड़े नक्सलियों को यहाँ ट्रेनिंग दिया जाता है। तो आप समझिए इस बात को कि 30 से 35 किलोमीटर का सफर तय कर अतिरिक्त पुलिस बल के जवान जाते हैं जंगल में और फिर वहां से सुरक्षित जो ऑपरेशन में शामिल होते हैं जवान एसटीएफ के और डीआरजी के, उनको वापस लेकर आते हैं। और साथ ही सबसे बड़ी चुनौती ये थी भारत, 31 नक्सलियों के शव को सुरक्षित वापस लाना, इसके अलावा जवानों को सुरक्षित वापस लाना, इसमें जो है पुलिस को बहुत बड़ी सफलता मिली है।
हम्म
सभी जवान सुरक्षित वापस लौटे हैं और अबूझमाड़ के जंगल से होते हुए वो बाहर जिला मुख्यालय दंतेवाड़ा के सिविल लाइन पहुंच चुके हैं।
बिल्कुल अनमोल, ये ये जो आपने बात कही है, ये जो आपने बात कही है कि नक्सलियों के शव को भी फिर लेकर आए हैं सुरक्षा बल, ये अपने आप में उनके अदम्य साहस को भी दर्शाता है और जो बदलाव आई है रणनीति में, कॉन्फिडेंस और जिस तरीके से अप्रोच में बदलाव आया है उसको भी दर्शा रहा है। एक बार समझ लेते हैं, हमारे साथ अमृत जी भी जुड़े हुए हैं राजधानी दिल्ली गृह मंत्रालय के बाहर से, क्योंकि यही वो जगह है जहां पर ये तमाम रणनीतियां तैयार हो रही थी। अमित शाह आए थे छत्तीसगढ़, उसके बाद इतना बदलाव हमें देखने को मिला। अमृत जी, राजधानी दिल्ली में क्या हलचल है? सात तारीख को बैठक बुलाई गई है, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी आने वाले हैं, एक नजीर भी है। ये जो मुठभेड़ हुई है, ये बाकी राज्य जहां पर नक्सलवाद अभी भी बहुत प्रबल तरीके से दिखाई दे रहा है, वहां के पुलिस बल के लिए, वहां के राजनीतिक इच्छा शक्ति के लिए भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है।
बिल्कुल भारत, आप मैं जहां पे खड़ा हूं ये गृह मंत्रालय है। यहां से जो है आप देख सकते हैं कि गृह मंत्रालय के एंट्री है, चार नंबर का गेट है। ये पूरा इलाका काफ़ी चाक चौबंद रहता है, जहां पे कहा जाता है परिंदा भी पर नहीं मार सकता है। आपको बता दें कि यहाँ पे बैठकों का दौर लगातार जो है चलता रहा है और इसी के मद्देनजर देखेंगे कि गृह मंत्रालय जो कि लाल आतंक का जो गढ़ है उसे किस तरह से खत्म कर दिया जाए, नेस्त नाबूद कर दिया जाए, यहाँ पे टारगेट दिया जाता है सारे अधिकारियों को कि देखिए दो हज़ार छब्बीस तक, मार्च दो हज़ार छब्बीस तक इस पूरे लाल आतंक का सफाया कर दिया जाए। और इसी कड़ी में कोऑर्डिनेशन सबसे बड़ी बात आती है। तो आप देखेंगे कि जब पिछली बार यहाँ बैठक हुई थी तो जितने भी जो नक्सल प्रभावित राज्य हैं उनके समन्वयक से जुड़े हुए जितने भी अधिकारी हैं और उनके प्रमुख हैं वो सभी यहाँ पहुंचे थे और गृह मंत्री ने सबको एक लफ्ज में संदेश दिया था कि हमें जो है रिजल्ट चाहिए, हमें ये नहीं है कि ये काम कर रहे हैं, ये हो रहा है, ये बाधाएं आ रही, बाधाएं आ रही हैं तो उसको पॉइंट आउट कीजिए, उसे पूरा किया जाएगा, उसमें कहीं भी कोई कोताही नहीं रखी जाएगी। सारी मदद, सारी इंटेलिजेंस इनपुट आपको केंद्र से है तो केंद्र से मिलेगी। और इसके लिए जो लोकल स्तर पे इंटेलिजेंस शेयरिंग है वो भी जो है पूरा कराया जाएगा। तो इस पूरे मामले में देखा गया कि अर्धसैनिक बल के लिए स्पेशली जो आईटीबीपी को भी उतारा गया और कहा गया कि भाई ये ऑपरेशन कैसे चलना है उसका पूरा खाका तैयार किया जाए और इसे चलाया जाए, और राज्यों से कहा गया कि आप पूरा का पूरा सहयोग रखिए।
हम्म।
इसी के मद्देनजर आप देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में जब अमित शाह पहुंचे थे तो उन्होंने वहां पे जो है एक ब्रीफिंग ली थी वहां से कि क्या क्या हो रहा है। आप ठीक कह रहे थे कि अब उसके ठीक पहले जो कि सोमवार को यहाँ पे एक बड़ी बैठक होने वाली है इसी नक्सल प्रभावित राज्यों को लेकर के, ऐसे में ये इतने बड़ा इतना बड़ा ऑपरेशन होता है, हमारे जवान जो है नक्सलियों के गढ़ में बैठे उनके जाकर के मार गिराते हैं, एक बहुत बड़ी जो है यहाँ पे कहा जाए कामयाबी है।
हम्म। हम्म।
अबूझमाड़ की बात जहां तक है, जो गृह मंत्रालय की रिपोर्ट कहती है कि एक सौ पचासी से ज्यादा जो छत्तीसगढ़ के आसपास में जितने encounter हुए उसमें से अबूझमाड़ जो है वहां पे सत्तानवे अकेले होता है। यानी कि जो गृह मंत्रालय का जो फोकस है अभी वो पूरे स्टेट जितने भी नक्सल प्रभावित वहां है, लेकिन जो डार्क एंड डीप जो जंगल है सत्तानवे परसेंट जहां पे अभी encounter अबूझमाड़ में हुए हैं वहां पे उनका फोकस है कि यहां पे और ज्यादा ऑपरेशन चलाया जाए।
हम्म। ठीक है,
जो अधिकारी हैं उनका मिजाज जो है, जब मैं बात कर रहा था जो गृह मंत्रालय के भीतर के सूत्रों से, तो मुझे एक चीज बड़ी लगी जो मुझे बड़ा ही काव्यात्मक लगा, जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की कविता में भारत लगती है, जो कहते हैं कि woods are lovely dark and deep but I have promise to keep miles to go before I sleep, miles to go before I sleep.
ठीक है, बिल्कुल है ही, है ही, वो वो बात तो है ही, वो बात तो है ही अमृत जी, अभी तो बहुत आगे जाना है, अभी बहुत कार्रवाई करनी है और बहुत ठोस प्रहार करना है।
यानी।
जो अंतिम प्रहार की, जिस अंतिम प्रहार की बात अमित शाह ने की है वो तो अभी बाकी है। एक बार चल जा, चले जाते हैं, हमारे ब्यूरो चीफ मृगेंद्र जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। ये सभी पहलू तो मृगेंद्र जी एक तरफ हैं, लेकिन मैं आपसे थोड़ा दूसरी पहलू पर भी बात करना चाहूंगा कि इतनी बड़ी मुठभेड़ हुई है, इतनी बड़ी सफलता ये कांकेर का समय मुझे याद आ रहा है, उसके बाद राजनीतिक गलियारों में हलचल थोड़ा मिक्स जैसा था, थोड़े इस पर सवाल हो रहे थे, थोड़ी सियासत हो रही थी, और फिर लोग खुले हाथों से बाहों से एक्सेप्ट भी कर रहे थे, सुरक्षा बलों का हौसला भी बढ़ा रहे थे। अभी जो ये मुठभेड़ हुई है सबसे बड़ी सफलता है ये। शाह आए थे, उन्होंने प्लान किया, साइन एग्जीक्यूट कर दिया है। अब इस पर राजनीतिक चहलकदमी कैसे देख रहे हैं आप? छत्तीसगढ़ के सियासी महकमे की जानकारी जरा दे दीजिए।
जी देखिए, जैसा अमृत ने बताया कि अमित शाह परिणाम चाहते हैं। अमित शाह की जो स्ट्रेटेजी रहती है वो चाहे चुनाव हो चाहे Naxal Operation हो, हर जगह परिणाम वाली है।
हम्म
और आज जब परिणाम आया है तो उस परिणाम को लेकर छत्तीसगढ़ के जो पॉलिटिकल पार्टीज है, चाहे वो विपक्षी कांग्रेस हो या सत्ताधारी भाजपा, सभी नेताओं के सुर जवानों के साहस को सम्मान करते नजर आ रहे हैं। दीपक बैज जो प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा कि जवानों ने बहुत बड़ी सफलता अर्जित की है। हालांकि वो ये कहना नहीं भूले कि जो पिछले पाँच साल में जो ग्राउंड तैयार किया गया था, बस्तर में जो भरोसा पैदा करने का काम किया गया था सरकार की तरफ से आदिवासियों के बीच, ये उस भरोसे का परिणाम है।
हम्म हम्म
बीजेपी लगातार ये कह रही है, मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का भी बयान आया, उन्होंने कहा कि डबल इंजन की जो सरकार है वो आदिवासियों को भरोसे में लेकर नक्सलियों के खिलाफ काम कर रही है और ये उसी का परिणाम है। आने वाले समय में और भी बड़े ऑपरेशन होंगे।
हम्म।
कांकेर का आपने जिक्र किया, कांकेर में 29 नक्सली मारे गए थे, तब हमने Vistaar News पर एक मेगा coverage किया था। उस समय भी कहा था कि देश के इतिहास की ये पहली बड़ी घटना है जिसमें 29 नक्सली मारे गए। आज विष्णुदेव साय ने खुद कहा कि हमने अपने पुराने रिकॉर्ड को तोड़कर आज 31 नक्सलियों को ढेर किया। कुल मिलाकर आप ये समझ सकते हैं कि पॉलिटिकल स्फीयर में ये चर्चा है कि आने वाले समय में और भी बड़े ऑपरेशन होंगे जो जिसमें बड़े पैमाने पर नक्सली मारे जाएंगे।
ठीक है, ठीक है, निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर आपने कहा है, देखिए रणनीति, राजनीतिक इच्छा शक्ति एक चीज तो है ही, लेकिन ये रूप प्रारूप में तभी बदलता है, इसका स्वरूप जो है वो प्लानिंग ही तय करते हैं।
जी भारत।
इसलिए एक बार अबूझमाड़ चलते हैं, अनमोल हमारे साथ जुड़े हुए। अनमोल, आपने बात भी की है जवानों से, आपने सब कुछ देखा भी है, जरा आप मुझे समझाने की कोशिश कीजिए कि बदला क्या है। राजनीतिक इच्छा शक्ति तो बदली है, वो लगातार हमें दिखाई दे भी रहा है, खुद मुख्यमंत्री भी कह रहे हैं कि डबल इंजन की सरकार है, हम चूकते नहीं है, लेकिन प्लानिंग में तो बदलाव हुआ होगा, क्योंकि इससे पहले हम कभी भी इतने बड़े स्तर के ऑपरेशन को देख नहीं पाते थे, कैजुअलिटीज हो जाती थी, लेकिन इकतीस इकतीस जवानों के शव बरामद हुए हैं और एक भी कैजुअलिटी नहीं है, तो रणनीतिक पहलुओं पर कितना बदलाव आपने देखा है और क्या कुछ समझा है?
जब मैं जवानों से बातचीत कर रहा था जो ऑपरेशन से लौटे थे, तो उन्होंने एक बात कहा हमसे कि देखिए नक्सलियों को भी मालूम होता है कि हम आ, हमारा जो मूवमेंट हो रहा है, लेकिन अब अंतर ये आया है पहले से कि हमारा मूवमेंट तो हो रहा है, उनको मालूम होता है, लेकिन हम किस रणनीति के साथ और कितनी संख्या में और किस तरह से और किस क्षेत्र से उन पर धावा बोलने वाले हैं, ये अब उनको मालूम नहीं होता है। जैसे पहाड़ी ऊंची ऊंची चोटियां होती है, नक्सली वहां मौजूद होते हैं, लेकिन उनको ये मालूम हो जाता है, उनकी मुखबिर से पता चल जाता है कि देखिए पुलिस की मूवमेंट है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि पहले की तुलना में अब जो है नक्सलियों को ये अंदाजा नहीं लग पाता है कि पुलिस कितनी संख्या में आ रही है, किधर से अटैक करेगी और पुलिस की संख्या कितनी है, और फिर री री फोर्स जो है वो फिर कितनी संख्या में आएगी।
हम्म
तो ये तमाम जो चीजें हैं ये बहुत ही सीक्रेट होता है और इसी की वजह से इस ऑपरेशन में सफलता मिली है।
हम्म
और देखिए सबसे बड़ी बात, मैं अंदर की बात आपको बता रहा हूं भारत, जब मैं जवानों से बातचीत कर रहा था तो कह रहे थे कि भैया देखिए कुछ ही दिन में दशहरा है, एसटीएफ के और डीआरजी के जवानों ने ये सफलता मिलने के बाद उसी पहाड़ पर वहां पे थोड़ा थिरके भी हैं, थोड़े गाने बजाने भी हुए हैं।
हम्म
अंदर की बात मैं आपको बता रहा हूं, जब मैं जवानों से बातचीत कर रहा था वो बता रहे थे कि देखिए हमारे लिए तो ये दशहरा और दिवाली से पहले बहुत बड़ा त्यौहार हम मनाए हैं, क्योंकि एकजुट होकर और जिस तरीके से ज्वाइंट ऑपरेशन पर जोर दिया गया है, आप बोल रहे थे बदला किया ज्वाइंट ऑपरेशन, गृह मंत्री अमित शाह आए थे, हमारे सहयोगी ने पूछा भी था कि किस तरीके से कार्रवाई होगी, तो ज्वाइंट ऑपरेशन देखिए नारायणपुर और दंतेवाड़ा दोनों की सीमा क्षेत्र है ये अबूझमाड़, दोनों ही सीमावर्ती क्षेत्र में आता है, तो दोनों जिलों के एसटीएफ के जवान, डीआरजी के जवान, बस्टर फाइटर के जवान ने आपसी कोऑर्डिनेशन करके ये हमला किया है।
हम्म
तो बहुत बड़ी इसमें मेहनत लगी थी, बहुत बड़ा कोऑर्डिनेशन जो है अधिकारियों के बीच हुआ, फिर इसको एग्जीक्यूट किया गया निचले लेवल पर, तब जाके जो है इकतीस नक्सलियों का सफाया हो पाया है।
हम्म हम्म
भारत।
ठीक है, ठीक है, आपने भी, आपने भी एक बहुत दिलचस्प, आपने भी एक बहुत दिलचस्प चीज कही है, इसी को हम समझेंगे। हमारे सहयोगी नितेश भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नितेश, अभी अनमोल बता रहे थे कि रणनीतियां बदली हैं, सूचना मिली थी कि वहां पर इतनी बड़ी संख्या में बटालियन नंबर छह के जवान हैं। मैं आपसे यह समझना चाह रहा हूं कि देखिए, बस्तर के इलाकों पर खौफ की एक मोटी चादर बहुत लंबे समय तक रही है। सूचनाएं जो है आम ग्रामीण ही पहुंचाते हैं, मुखबिर भी, मुखबिर भी होते हैं। गांव के लोगों में भी दहशत खत्म हुई है, गांव के लोग भी अब चाह रहे हैं कि नक्सलवाद का दंश जो है वो खत्म हो, क्योंकि इससे पहले तक गांव के लोग भी कहीं ना कहीं दिग्भ्रमित रहते थे। अभी ये बदलाव आप महसूस कर पा रहे हैं क्या?
बिल्कुल बेशक, जब आज हम नारायणपुर से निकल रहे थे दंतेवाड़ा की तरफ, तब हमने कुछ गांवों का रास्ता इख्तियार किया। हम उनके अंदर की तरफ से आए क्योंकि हमें जो कुछ तस्वीरें दिखानी थी, जैसा कि आपने देखा होगा हमने एक गुफा की तस्वीर दिखाई थी जहां से सत्रह सौ जवान आए थे। हम गांव में घुस रहे कि
ठीक है, ठीक है, आपकी, आपकी आवाज अब तक नहीं पहुंच पा रही है सही से।
अमृत
एक बार अमृत, ठीक, बोलिए, बात, बात रखिए नितेश
सुदूर गांव है, 18-18, 20-20 किलोमीटर अंदर इनके विकास की
जी, बात रखिए, बात रखिए नितेश।
जी, 18-18, 20-20 किलोमीटर अंदर जल अमृत मिशन की बात कर दीजिए या फिर अन्य चीज़ों की बात कर दीजिए, ये सभी योजनाएं पहुंची हैं। प्रधानमंत्री सड़क योजना की बात कर दीजिए, 20-25 किलोमीटर अंदर जंगल में हमने देखा, जो मुख्यमंत्री जो सड़क योजना है उसकी चीज़ हमने देखी, पाठशालाएं देखी, बच्चों को कंधे में बस्ते टांग कर जाते हुए देखा। तो ये कहीं ना कहीं दिखा रहा है कि आज महतारी वंदन जैसी योजना जो है उनको डिलीवर हो रही है, ये तमाम चीज़ें मिल रही हैं, मुख्य धारा में जुड़कर उन्हें पता चल रहा है। आज
ठीक है, ठीक है, एक बार, एक बार चलते हैं अमृत जी के पास। अमृत जी, एक चीज और बहुत मैं चाहूंगा इस पर एक आप बहुत विश्लेषणात्मक पहलू रखें सामने, क्योंकि अगर छत्तीसगढ़ जैसे राज्य में जो इतने लंबे समय तक नक्सलवाद के डर के साए में सिकुड़ता रहा, ठिठुरता रहा, अगर वहां पर इस तरीके की कार्रवाई आज हमें देखने को मिल रही है, वो भी तब जब गृह मंत्री अमित शाह, सबसे पहली बार देश में कोई गृह मंत्री ऐसा हुआ है जो छत्तीसगढ़ पहुंचा और वहां यह कहकर आया हो कि 31 मार्च 2026 आखिरी तारीख है, नक्सलवाद खत्म कर देंगे, तो क्या इसको माना जाए कि यह सीधा सीधा एक चैलेंज है, खुला चैलेंज?
निश्चित रूप से भारत, देखिए, इसे न सिर्फ उन्होंने चैलेंज दिया है बल्कि उसको मीट करने के लिए वो हर संभव प्रयास भी किया और जमीन पे उतरता हुआ दिखाई भी दे रहा है।
हम्म।
आपको बता दें कि यूपीए के सरकार में पी चिदम्बरम गृह मंत्री थे और उस दौरान एक ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन कोबरा, जिसको लेकर के बड़ा ही बवाल मचा था और कई स्तर पर जो समाज सेवी है, चाहे जो ह्यूमन राइट्स कार्यकर्ता हैं, इस शब्द को लेकर ही इतना दबाव बना दिए थे कि उनको इस कदम से पीछे हटना पड़ा। फिर इसका नाम आगे चल के ऑपरेशन ग्रीन हंट होता है। लेकिन इतने दबाव रहते हैं, कहा जाए कि कई सारे जो प्रेशर्स ग्रुप है सोसाइटी के, सिविल सोसाइटी के, उन कार्यकर्ताओं के रहते हैं, वो इसको लेकर के बहुत ही ढुलमुल रवैया उसके बाद अपना लिया जाता है। लेकिन पिछले दस सालों में देखें कि जो चौदह राज्यों में नक्सल बेल्ट कहा जाए, लाल कॉरिडोर कहा जा रहा था, रेड कॉरिडोर, वो।
ठीक है अमृत जी, रोक रहा हूं।